Hello दोस्तों, techno ruhez में आपका स्वागत है। और आज दोस्तों आप सभी लोगों के लिए मैंने पांच ऐसे ट्रिक्स यहां पर लेके आ चुका हूं जिसके थ्रू आप अपने मोबाइल की इंटरनेट स्पीड को इंप्रूव कर सकते हैं। जी हां, यहां पर अब मैं वाईफाई की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं आपके सिम कार्ड की जो आप अपने एंड्रॉइड फोन में यूज कर रहे हैं, फिर वो चाहे airtel, vodafone, jio, idea वगैरह का क्यों ना हो। मैं आपको पांच ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा जो अगर आप ध्यान से सुनते हैं और उसको अप्लाई करते हैं तो उसके बाद आपको कहीं ना कहीं आपकी स्पीड में इंप्रूवमेंट्स देखने को मिलेंगी। एंड में दोस्तों मैं आपको, अगर आपके पास jio का सिम कार्ड है तो मैं एक स्पेशल ट्रिक बताऊंगा, वो स्पेशली सिर्फ jio सिम का होगा, उसके लिए आप एंड में जरूर से स्टे ट्यून करना। वैसे दोस्तों एक चीज आपको मैं बता देता हूं, कभी भी अगर आप किसी भी वीडियो को देखते हो और अगर वो बोलता है आपकी डेटा की स्पीड एकदम सुपर फास्ट हो जाएगी, ये ऐप इंस्टॉल कर लो, वो कर लो, ये सब कुछ झूठ है, ऐसा कुछ नहीं होता है। कोई ऐसा प्रॉपर तरीका नहीं है जिससे आप अपने इंटरनेट की स्पीड को सुपर फास्ट कर सकते हैं। पता नहीं दोस्तों आगे चल के ऐसे भी वीडियोस आ जाएंगे जहां पर लोग बोलेंगे convert four G into five G, ऐसे भी थंबनेल और ऐसे भी क्लिकबेट वीडियोस आ सकते हैं, तो इन सबसे बचना। अब सबसे पहले जो टिप है दोस्तों वो ये कि आप अपने फोन्स में से ना सबसे पहले तो अनयूज्ड ऐप्स को निकाल दीजिए। हम हमारे फोन में बहुत सारे ऐप्स इंस्टॉल करते हैं, हार्डली हम थोड़े ऐप्स इस्तेमाल करते हैं, कुछ ऐसे ऐप्स होते हैं जो ऐसे ही पड़े हुए रहते हैं। लेकिन आपको मैं बता देता हूं ये सारे जो ऐप्स है ना वो आपके बैकग्राउंड में आपके डेटा का इस्तेमाल करते हैं। ऑब्वियसली जब ये बैकग्राउंड में डेटा का इस्तेमाल करते हैं ना तो ये आपके जो डेटा होता है, जो नेटवर्क होता है, वो स्प्लिट हो जाता है। तो आप भी एक तरफ यूज करते हैं और बैकग्राउंड में वो लोग भी करते रहते हैं, तो इससे ऑब्वियसली आपकी स्पीड स्लो हो जाती है। अगर ऐसे कोई ऐप्स है जो आप यूज नहीं करते, पहली फुर्सत में जाके उनको निकाल देना, उससे आपकी स्पीड में इंप्रूवमेंट्स आपको जरूर मिलेगी। और उसके अलावा दोस्तों हम सभी लोग अपने फोन में एंड्रॉइड में विजेट्स का बहुत इस्तेमाल करते हैं जो वॉलपेपर पर आपके होम स्क्रीन पर सामने दिखाई देती है। इसको भी दोस्तों डिसेबल कर दो, अगर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो रहने दो, कोई बात नहीं, लेकिन आप यूज नहीं करते तो उसको निकाल दो, क्योंकि कभी कभी इसमें वेदर की इंफॉर्मेशन हम लगा के रख देते हैं, कभी कोई इंपॉर्टेंट डेट्स हमें रिमाइंड करना रहता है तो वो विजेट्स पर हम दिखाता है। तो आप क्या करो, इसको निकाल दो, क्योंकि ये कंटिन्यूअसली इंटरनेट से कनेक्टेड रहता है, इसीलिए वो आपको ये सारी इंफॉर्मेशन देता है। अगर आप इसको भी डिसेबल कर देते हैं तो ये भी इंटरनेट से नहीं कनेक्टेड रहेगा और आपकी डेटा यहां पर इंप्रूव हो सकती है। अब दूसरा जो टिप है दोस्तों वो ये है कि आप अपने फोन में ना एड ब्लॉकर ऐप का इस्तेमाल करिए। ऐसे तो प्ले स्टोर में जाएंगे तो एड ब्लॉकर लिख लीजिए, बहुत सारे फ्री ऐप्स आपको मिलते हैं जिसकी अच्छी रेटिंग से आप उसको उठाइए। और ये सारी चीजें दोस्तों क्या करती है कि अगर आप ब्राउजिंग करते हैं, आप वीडियोस देखते हैं, तो जो एड्स आती है ना दोस्तों वो भी आपके इंटरनेट की स्पीड को स्लो करती है अननेसेसरीली। तो आप क्या करो, उनको ब्लॉक कर दो और फिर आप अच्छे फुल स्पीड के अंदर ना ब्राउजिंग वगैरह कर सकते हैं और बिना किसी झिझक के आप वीडियोस वगैरह भी देख सकते हैं। तो एड ब्लॉकर्स का भी इस्तेमाल करके देखिए, ये कहीं ना कहीं आपकी डेटा स्पीड को इंप्रूव करने में हेल्प करेगा। तीसरा जो टिप है दोस्तों वो ये है, ये एक्चुअली मैं करने से पहले दस बार सोचना, क्योंकि मैं सिर्फ उन लोगों को रिकमेंड कर रहा हूं जिनके लिए ये सीरियस नहीं है। आपके फोन में आपको सिंकिंग वाला फीचर मिलता है, एंड्रॉइड फोन आप यूज करते हैं तो गूगल आपके ईमेल्स और दूसरे नोटिफिकेशंस वगैरह आप सिंक अगर ऑन रहता है तो आपको हर पांच मिनट में ईमेल्स या नोटिफिकेशंस वगैरह के बारे में बताता है। अब ऑब्वियसली ये आपके डेटा को कंज्यूम करता है और जब आप दूसरा भी कोई काम करते हैं तो उधर भी आपका डेटा चल रहा है, यहां पर भी आप काम कर रहे हैं वहां पर भी चल रहा है। तो आप क्या कर सकते हैं, ये जो सिंक वाला जो फीचर है इसको आप ऑफ कर सकते हैं। वैसे सिंकिंग का मतलब ये होता है कि आपका जो भी जो डेटा होता है ना, ये क्या करता है, वो गूगल के सर्वर पर सिंक्रोनाइज करता है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन अगर आप इसको ऑफ कर देते हैं तो अननेसेसरीली आपको नोटिफिकेशंस नहीं आएंगे और जो डेटा वो जितना कंज्यूम कर रहा था, जितना यूज कर रहा था, वो भी वो पीछे नहीं करेगा। तो यहां पर जब आप दूसरा काम करते हैं इसके जरिए आपको अच्छी स्पीड यहां पर मिल सकती है। लेकिन जब इंपॉर्टेंट हो तो ही आप अपने फोन की सेटिंग्स में जाके, गूगल की सेटिंग्स में जाके सिंकिंग को ऑफ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक अच्छी बात यह है कि आप सबसे अच्छा एक चीज करिए, आप अपने फोन में जाइए, स्टोरेज में जाइए और जो कैच फाइल होती है, जितनी भी जो कैच फाइल जमा होती है उसको आप पूरा निकाल दीजिए। स्पेशली जब आप ब्राउजिंग करते हैं या ऐसा कोई ऐप इस्तेमाल करते हैं जिनमें डेटा ज्यादा कंज्यूम होता है, जैसे कि यूट्यूब का ऐप है, ब्राउजर का आप जो भी ऐप यूज करते हैं, पर्टिकुलरली उन ऐप में जाइए और वहां पर आपको क्लियर कैच का ऑप्शन मिलता है, तो सारी कैच फाइल आप वहां से निकाल दीजिए। तो ये चीज करने से दोस्तों आप जरूर देखना आपकी स्पीड इंप्रूव होगी। फिर वो कोई भी ऐप हो, आप जाइए उसके ऐप में कैच क्लियर कर लीजिए और उसके बाद देखना आपको बहुत ही अच्छा फायदा होगा। अब नंबर फोर वाली जो टिप है दोस्तों ये बहुत ही अच्छी है, जहां पर मैं आपसे रेकमेंड करता हूं कि आप जितना हो सके ना लाइट ऐप इस्तेमाल करिए। जैसे कि फेसबुक दोस्तों, आप जब इसको इंस्टॉल कर लेते हैं ना उसके बाद ये बहुत सारा आपका साइज तो स्टोरेज तो लेगा ही, लेकिन डेटा भी उतना ज्यादा ये पीछे से कंज्यूम करता है। अगर आप फेसबुक लाइट ऐप इस्तेमाल करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि ये ज्यादा डेटा कंज्यूम करता है। और बहुत सारे ऐसे लाइट ऐप है जो प्ले स्टोर से आप यूज कर सकते हैं, ऑलमोस्ट वो फीचर्स आपको फुल वर्जन ऐप जैसा ही देता है, लेकिन इन ऐप को यूज करने से फायदा ये होगा कि ये उतना डेटा आपका पीछे से कंज्यूम नहीं करता है जितना नॉर्मल फुल वर्जन ऐप्स करते हैं। तो ये भी एक टिप है दोस्तों कि आप इन ऐप्स का भी इस्तेमाल करिए। अब जो पांचवी ट्रिक है दोस्तों ये उन लोगों के लिए है जिसके पास jio का सिम कार्ड है और अगर आपकी इंटरनेट की स्पीड स्लो है तो जो चीज मैं आपको अब बताने वाला हूं वो ट्राई करना, आपकी स्पीड में बहुत ज्यादा फर्क आपको दिखाई देगा। वैसे दोस्तों पहले तो आपको फोन की सेटिंग्स में जाना है और उसके बाद सिम कार्ड वाले ऑप्शन में जाना है। मैंने यहां पर एग्जांपल के तौर पर यह सेकंड सिम स्लॉट पर चल रहा है, लेकिन आपको हमेशा फर्स्ट सिम स्लॉट में ही चलाना है। उसके बाद आपको सिम वाले ऑप्शन में जाना है, jio के नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे आपको एक्सेस पॉइंट नेम वाला ऑप्शन दिखेगा। यहां पर जो भी अंदर दिखता है कोई बात नहीं, उसको इग्नोर करो। अगर नहीं भी दिखता है तो कोई बात नहीं, इग्नोर करो। ऊपर प्लस साइन है, आपको उस पर क्लिक करना है। पहले तो आपको नेम सेट करना है, नेम जो मैं लिख रहा हूं सेम टू सेम आपको वैसा नेम लिखना है। तो ये आपको बराबर एग्जैक्टली जैसे कि मैंने यहां पर लिखा हूं jio four G L T network, ऐसा आपको लिखना है। फिर एपीएन में आना है, नीचे आपको लिखना है jio नेट और उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है, एपीएन प्रोटोकॉल आपको दिखेगा, यहां पर आना है, आपको I P V four I P V six लिखना है और एपीएन रोमिंग प्रोटोकॉल पर भी आपको बस वही करना है। मतलब चार सेटिंग्स आपको यहां पर चेंज करना है। फिर ऊपर तीन डॉट दिखता है, यहां से बैक मत करना, ऊपर तीन डॉट दिखेगा, यहां पर आके आपको सेव करना है। आप देखेंगे हमने एक नया एपीएन सेट कर दिया, इसको आपको सेलेक्ट करना है, हो सके तो फोन रिस्टार्ट कर लेना। इसके बाद ट्राई करना दोस्तों, आपकी इंटरनेट की स्पीड जरूर इंप्रूव होगी, क्योंकि मेरी अच्छी चल रही है तो मुझे उम्मीद है आपकी भी अच्छी चलेगी। लेकिन एक बहुत ही जबरदस्त ट्रिक मैं आपको अभी यहां पर दे रहा हूं जो मैंने अपने आप पे अप्लाई किया था जब मैं अलीगढ़ गया था।
क्योंकि दोस्तों अलीगढ़ जब मैं गया था तो मेरे पास इंटरनेट कनेक्टिविटी इतनी अच्छी नहीं थी, तो जब भी मुझे कोई फाइल अपलोड करनी होती थी वो बहुत स्लो होता था। तो मैंने क्या किया दोस्तों, jio का डेटा इस्तेमाल किया और बीच में ही मैंने jio फोन से दूसरे फोन पर कॉल किया था। मतलब जिस फोन से मैं डेटा इस्तेमाल कर रहा था मैंने उसी फोन से दूसरे jio सिम कार्ड पर कॉल किया। कॉल चल रहा था लेकिन मेरा अपलोड भी यहां पर साथ में चल रहा था। उससे दोस्तों मेरे अपलोड में मुझे काफी बूस्ट जो वो दिखाई दिया। तो भले ही आप अगर कोई फाइल डाउनलोड कर रहे हैं या अपलोड कर रहे हैं jio सिम से, तो आपको क्या करना है, वो चलने देना है, बीच में आपको किसी को कॉल कर देना है और सामने वाले पे jio सिम कार्ड होगा तो और अच्छा रहेगा। उससे क्या होगा दोस्तों, वहां पर आपकी स्पीड में आपको इंप्रूवमेंट मिलेगी। सुनने में थोड़ा वियर्ड लग रहा है लेकिन मैंने हमेशा से किया ऐसा और मुझे हमेशा इसमें बूस्ट मिला है। मैं आपसे झूठ क्यों बोलूंगा, जो मुझे ठीक लगा मैंने आपको यहां पर बता दिया। एक बार ये सारी चीजें करके देखिए, उम्मीद करता हूं आपकी इंटरनेट की स्पीड कहीं ना कहीं तो वो इंप्रूव होगी, और अगर होती है तो इस वीडियो को जरूर से लाइक करिए, मुझे कमेंट करके बताइए आपकी क्या राय है। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस दोस्तों मैं आप लोगों के लिए फ्यूचर में लाता रहूंगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। Till then have a great day and always keep smiling.